इस देश में पहली बार कर्पूरी ठाकुर से सोशल justice की लड़ाई शुरू होती है। लालू यादव उस आंदोलन को बिहार में आगे बढ़ाते हैं और पहली बार वो सूद लेने जाते हैं उन लोगों की जिनके घर में कोई अछूतपन की वजह से, जातिवाद की वजह से कोई झांकता नहीं था। मेरे कैमरामैन सब घर दिखाएंगे। ये इंदिरा आवास जिसको कहते हैं, ये बना हुआ है। नीतीश जी ने तीन डिसमिल ज़मीन देने का वादा किया था। चाचा जी, किसके राज में घर बना था? कौन सीएम था?
सिंह है भागवत सिंह।
हम्म।
भागवत सिंह।
नहीं नहीं, सीएम सीएम मुख्यमंत्री लालू जी वाला में।
हाँ लालू जी वाला है।
आप ही हमको बताएं कि लालू समय, लालू तो उस समय थे,
हाँ हाँ वो समय वो समय में रहथिन लालू सिंह।
लालू यादव।
हाँ वो समय में रहथिन।
ओकरा ओकरा बाद कोई मदद नहीं मिला।
नहीं कोई कोई मतलब नहीं।
हाँ, ये वार्ड आपका क्या नाम है?
हीरा मांझी।
हीरा माजी, आप यहाँ क्या हैं?
हाँ, वो हम वार्ड, हम पत्नी वार्ड सदस्य है।
अच्छा, पत्नी वार्ड सदस्य। कितनी आबादी है आप लोग? मुसहर समाज से है ना आप लोग, महादलित बना दिए तो कुछ मतलब ये ये घर कब का बना?
हम्म।
तारा दिखाइए जरा, घर दिखाइए छत का।
वो लमसम संतानवे अंठानवे का है। बीस हज़ार रुपया मिलता था उस टाइम में।
अच्छा, कौन थे सीएम?
लालू जी थे।
उसके बाद कुछ नहीं तब्दीली हुई।
वो ओकरा बाद कुछ नहीं मिला।
ये नल जल में कुछ नल उल लगा है?
न, नहीं, अभी अभी तो तो कुर्बे किया है नल जल।
अच्छा, अभी कोरा रहा है।
हम्म।
कोई मदद नहीं मिला है पिछले पंद्रह साल में।
ना।
कहाँ रोड कहाँ है? तो देखिए ये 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 हैं?
मेरा रास्ता है ऐसे ही करके है, आगे बढ़ते चलिए ना।
ये जो लालू यादव को जो पॉलिटिकल प्रिजनर बनाया गया है, ये मैं गया में था, गया में भी मैंने देखा कि लालू यादव ने घर दिया है।
हम्म।
तो मुसहर समाज की सूद लेने वाला जो सबसे हाशिए पर लोग हैं, सोचिए रामविलास जी जीवन भर यहाँ एमएलए एमपी रहे हैं, मंत्री मरे हैं वो, उसके बाद का ये पूरा इलाका दिखा रहा हूँ। आप, आपकी ज़िंदगी बड़ी मुश्किल से कटेगी इन इलाकों में, आप गुजर नहीं सकते। मुझे तो पता भी नहीं था कि मेरे पंचायत, ये उफरौल पंचायत है ना, मैं इसी पंचायत में पैदा हुआ, मुझे पता भी नहीं था कि मेरे पंचायत में इतनी आबादी इस तरह से है।
उफरौल पंचायत है। हाँ, उफरौल पंचायत।
मैं भी, मुझे समझ में नहीं था। और ये देखिए जैसे जैसे आप जाएंगे, हैं,
मुखिया जी बोलते हैं सर ठीक है, अब वर्षा है अभी नहीं रास्ता बनेगा, वर्षा छूट छूट जाता है तो रास्ता बना देगा।
घर दिखाते रहिए तारा। हाँ,
हाँ, ये सब वही सब है, देखिए अधूरा पड़ा हुआ है।
अच्छा, जमीन, जमीन मिली कि नहीं आप लोगों को? हाँ हाँ?
नहीं, जमीन नहीं मिला अभी तक। ये, ये मलकाने का जमीन है, मल, हम लोग का नहीं दिया कोई।
अच्छा, ये, ये इंदिरा आवास है ना नया वाला, ये मिला है ना?
नहीं, अपना से बनाया है।
ये अपना से बनाया है, कोई मदद नहीं मिल रही है लालू यादव के अलावा कोई मदद नहीं मिली।
हम्म। ना, कोई मदद नहीं। यही लालू जी के दिल था, ये भी अधूरे पड़ा हुआ है ये सब घर।
सही सही बताइएगा, लालू यादव के समय मिला, उसके बाद कुछ नहीं मिला,
नहीं मिलता है, बाकी वो इसी ही है इक्की दुक्की करके।
घर नहीं बना।
नहीं
तो ये देखिए, ये वोकल नहीं है समाज, ये लोग।
और जिसको मिला हुआ है वो बोलते हैं नहीं अब नहीं मिलेगा ये
हाँ?
हाँ।
हम्म।
तो ये देखिए ये रास्ते नहीं है। कितना परिवार है यहाँ भैया?
यहाँ पर लगभग यहाँ चार सौ घर है चार सौ घर है।
हैं? तो लॉकडाउन में कैसे गुजारा किए आप लोग?
हम लोग ऐसे ही चिमनी उमनी में जाते थे काम करते थे बस।
बच्चा सब स्कूल जा रहा है?
हाँ बच्चा सभी जा रहा है स्कूल।
पढ़ते हो बाबू? किस क्लास में हो?
छठा।
स्कूल जाते हो? क्या नाम है आपका? बताओ, डर क्या रहे हो? हाँ, क्या नाम है?
अमित। अमित।
अच्छा, तो स्कूल जाते हो? पढ़ना है आगे?
हाँ।
क्या कर, डर कह रहे हो? क्या करना है?
पढ़ना है।
और क्या करना है?
कुछ भी नहीं।
पढ़ के और क्या करना है?
तो समझिए ये लोग लोकल हैं, वोकल नहीं है। किस तरह से पीढ़ी दर पीढ़ी सबकी पीछे जाती है।
हम्म।
अनटचेबिलिटी, अछूतपन। इस देश में शेड्यूल कास्ट के लोग की हालत है। हम लोग रामविलास पासवान यहाँ से लगातार मंत्री रहे हैं। मैंने आपको इससे पहले की रिपोर्ट दिखाई, ये रिपोर्ट दिखाई, इसी पंचायत का हूँ मैं। और ये स्थिति है, पहली मैं आ रहा हूँ तो मैं ये स्कूल जाते हैं आप लोग पक्का?
हाँ।
हाँ तो अभी तो बंद है।
तो ये सब घर देखिए, ये सब घर में यही जिंदगी है इनके यहाँ, और भी है।
हाँ पूरे
मतलब कुछ कल्पना नहीं कर सकते हैं कि क्या हालत है। घर नहीं, जमीन नहीं मिल पा रही है।
नहीं, ज़मीन नहीं मिल पा रहा है जी। सीओ साहब कहते हैं इसे कहाँ से हम ज़मीन दें? बिहार सरकार के पास ज़मीन ही नहीं, हम कहाँ से देंगे ज़मीन तुम लोग?
हाँ हाँ हाँ
इसी में गुजर बस कर रहे हैं इतने में।
हाँ। ये तो फिर भी थोड़ी स्थिति अच्छी है। जैसे जैसे शहर की तरफ बढ़ेंगे और जो माझी समाज के लोग हैं उनकी स्थिति बहुत ख़राब होती है। वो दौर याद कीजिए नब्बे का, जब लालू यादव सीएम बनते हैं और वो कहते थे कि मुसहर के बच्चे को, डोम के बच्चे को बाल काटिए, स्कूल भेजिए, और इसीलिए उन्होंने चरवाहा विद्यालय खोला था। लेकिन दिल्ली में बैठे, पटना में बैठे टीवी अखबार वालों ने उनका हंसी उड़ाया, मजाक उड़ाया। अगर वो चरवाहा विद्यालय काम करता तो आज इनके बच्चे कोई ग्रेजुएशन कर रहा होता, कोई मैट्रिक कर रहा होता। उनके तमाम कंसेप्ट को मैं फिर कह रहा हूँ, मैं किसी पार्टी पॉलिटिक्स का पक्षधर नहीं हूँ, लेकिन लालू यादव और, और कर्पूरी ठाकुर ऐसे सीएम थे जिनके जहन में ये सब बातें थी कि किस तरह से जाति के नाम पर यहाँ इस देश में दलितों को सताया गया है। बिहार यूपी में जाएंगे तो इस तरह के हालात मिलेंगे। तो कोई यहाँ मैट्रिक, आपके आप, आप कितना पढ़े लिखे हैं?
हम नहीं है पढ़े लिखे।
कोई मैट्रिक पास हुआ है अभी आपके समाज से?
हाँ हाँ हम्म।
है कोई नौकरी वोकरी वाला है सरकारी?
हमारे हमारे गाँव में है मैट्रिक पास मगर अभी नहीं है। गाँव में नहीं है।
नहीं नहीं, गांव में नहीं, मोहल्ले में है कोई मैट्रिक पास?
मोहल्ले में है मगर गाँव में
क्या है लड़का मैट्रिक पास है?
है तीन चार लड़का है।
दो तीन लड़का है मगर अभी
कोई नौकरी में गया सरकारी नौकरी में?
नहीं।
नौकरी में नहीं गया है।
कोई नहीं।
हाँ।
नौकरी नहीं मिल रहा है।
नौकरी घूस मांग रहा है हर एक आदमी तो
कितने आबादी है आपके इस मोहल्ले?
महादलित का?
हाँ,
कहाँ से नौकरी मिलेगा?
लमसम चार सौ हो जाएंगे।
चार सौ लोग हैं, उसमें से कितने मैट्रिक पास है?
वो पाँच छः गो ठो है।
पाँच छः लड़का होगा।
हाँ, आप, आपका क्या नाम है?
हमको सुखारी मांझी नाम है।
सुखारी नाम है।
आप, आप क्या करते हैं?
आप
हम क्या करें, रोज़गार कर रहे हैं, कुछ कुछ कमाते हैं। दो दिन चार दिन पर काम मिलते हैं तो काम करते हैं। ऐसे ही
नहीं तो नहीं करते हैं।
हाँ,
नहीं मिलता है तो नहीं करते हैं।
हाँ काम मिलेगा तभी ना करेंगे, नहीं मिलेगा तो कहाँ से करेंगे?
तो आप इनको ये भी नहीं कह सकते कि ये गुटखा खा रहे हैं या कुछ भी, मतलब आप समझिए ना, इनको पढ़ाई लिखाई से दूर है, सोशल सोसाइटी से दूर है, गरीबी, लाचारी, भूखमरी, और इनको इसलिए स्कूल कॉलेज नहीं जाने दिया गया। आप कल्पना नहीं कर सकते इस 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 हालत में इनकी ज़िंदगी कट रही है। कोई म, आ? और भी है, अब मत दिखाइए। हैं देखिए तो ये चार पाँच सौ घर है और देखिए ये सब
बोले चार पाँच सौ घर है हम लोग।
ये सर है
ये सब देखिए ये सब कट्टर हिंदू हैं, उसके बाद भी कोई मदद करने नहीं आ रहा है। देखिए तो लालू यादव हैं हैं हैं
सर है देखिए कोनो मदद करने वाला नहीं है देखिए है ये कोनो हमको गरीब आदमी को है ये झोपड़ी का घर है देखिए जी।
तो लालू यादव जब मुख्यमंत्री थे पहले की इंदिरा आवास में कितने लोग का, अरे वो सब काना फूसी मत करो यार, कितने लोगों का घर बना है इंदिरा आवास में उस समय?
लालू जी के समय में एक तिहत्तर आदमी के बना था सर।
हाँ तिहत्तर आदमी का बन गया था,
हम्म वही अधूरे पड़ा हुआ है अब बाकी।
अधूरे पड़ा हुआ है हाँ।
उसके बाद से कोई नहीं आया।
ना कोई नहीं आया।
तो इसलिए लालू यादव पॉलिटिकल प्रिजनर है इस देश में, क्योंकि वो इनकी बात करते थे। और ये देखिए ये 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 घर है और ये एक गांव की बात नहीं है, एक पंचायत की बात नहीं है। आप जिस पंचायत में जाएंगे, जिस गांव में जाएंगे, आपको यही हालत मिलेगी। नीतीश जी ने इनको महादलित कहा, कहा कि तेरह डिसमिल घर जमीन, तीन डिसमिल जमीन देंगे, बदले में कुछ नहीं मिला है। और ये लाचार हैं, बेबस है, इसी तरह से झोपड़ियों में ज़िंदगी। और हर गांव में आप इनकी आबादी है, हर पंचायत में इनकी आबादी है।
हाँ।
हालत सब जगह एक ही जैसा है और आप कल्पना नहीं कर सकते हैं कि क्या चल रहा है। इस देश के टीवी अखबार कभी पहुंचता नहीं है। कोई आया आज तक मीडिया वाला?
नहीं जी कोई नहीं।
अच्छा, नेता कम से कम वोट मांगने आता है आपके टोला में, घर तक आता है कि उधर सड़के से मांग लेता है?
वो, वो सड़के से मांग कर चल देता है।
सड़के से मांग के चल जाता है सर,
वो
हाँ
बोलते हैं तो नहीं आता है इधर।
यहाँ लोग मुखिया लोग आई लोग बोलते हैं से हाँ सब अपने हैं।
वो बड़े बड़े आदमी उधरे में रोक लेते हैं, इधर नहीं आने देते हैं।
हाँ हाँ
हाँ ऐसे इधर कहाँ जाइएगा, इधरे रहिए।
हम्म।
हाँ उधर जाकर क्या कीजिएगा, कादो है पानी, वो लोग अपना उधरे से घूर के बराबर लोकन चल जाते हैं, यहाँ पर नहीं पहुँचते हैं।
अच्छा, वोट मांगने भी आपसे नहीं आता है,
नहीं और दूसरा आदमी आता है, वो तो नहीं आता है।
तो इस बार क्या तय किए हैं, वोट तो करेंगे ना?
हाँ वोट तो करबे करेंगे, वोट करेंगे, जो अच्छा बुझाएगा उसको देंगे।
हम्म
बोलिए औरत वाणी से। हाँ हाँ।
हाँ।
हाँ, कहाँ महिलाएं कहाँ हैं?
इधर इधर बढ़िए आप।
तो ये देखिए, ये महिलाओं से क्या बात किया जाए, ये वो लोग हैं जो अपनी बात नहीं कह सकते हैं, लोकल लोग हैं, वोकल नहीं हैं। क्या नाम है बहन जी?
समझी देवी।
तो आइए ना इधर, डर क्यों नहीं है?
बोलो ना।
कितने बच्चे हैं?
तीन गो।
तो बच्चे स्कूल जाते हैं?
हाँ दो गो जाते।
तो अभी ठीक ठाक चल रहा है गुजारा, कोई दिक्कत है?
दिक्कत है ना।
क्या दिक्कत है?
घर द्वार के दिक्कत है, पानी के पानी के दिक्कत है, रास्ता नहीं है, पानी हेल के जाते।
घर बड़ी समस्या है, पानी है। ये ये देखिए, सोचिए, इस देश में, इस देश में शेड्यूल कास्ट के लोगों के पास उसमें जो जाति बनाई गई है उसमें ज़मीनें नहीं है, घर नहीं है, सड़क नहीं है, आप कल्पना ही नहीं कर सकते हैं। हम सब इसके लिए गुनहगार हैं, हम सब इसके लिए दोषी हैं। हैं मेरे साथ कुछ युवा हैं जो, अरे रंजीत आइए इधर।
हाँ हाँ बताइए बताइए।
मेरा सर कहना है जो आज का इस इतना असुविधा आप दिखा रहे हैं, इतना असुविधा होने के बाद भी हमारे इस टोला को दाद देना होगा।
हम्म।
यहाँ से दो लोग पंचायत में टॉप किए हैं। पूरे स्कूल में इस समाज से इतने अभाव में रहने के बावजूद भी उनका नंबर चार सौ उन्नीस नंबर और चार सौ अठारह नंबर है। यही समाज से इतना अभाव में रहने के बावजूद भी। अगर ऐसे लोगों।
रंजीत रंजीत है हमारे साथ। रंजीत यहाँ से लेफ़्ट के नेता हैं एआईएसएफ के स्टेट प्रेसिडेंट भी हैं। क्या ये आप लोग इतना एक्टिविज्म कर रहे हैं, कभी इस सब मुद्दे पर क्या लग रहा है, कोई बात करने के लिए तैयार नहीं है?
देखिए स्थिति तो यह है कि 46 परसेंट बेरोजगारी दर है यहाँ, जिसमें 26 प्रतिशत केवल शिक्षित बेरोजगार हैं और 80 प्रतिशत वैसे लोग हैं जो दैनिक मजदूरी करते हैं और उसमें भी कोरोना लॉकडाउन और कई ऐसे चीज़ होते हैं जिनको काम नहीं मिल पाता है। तो ऐसे स्थिति में यह यहाँ संघर्ष करते हुए, अपने जीवन यापन करते हुए, अपने बच्चों को जिस तरह से परवरिश कर रहे हैं काबिल तारीफ़ है। लेकिन इनको सरकार की तरफ से जिस तरह की समाज कल्याणकारी योजनाएं का लाभ मिलना चाहिए वह नहीं मिलता है, जिसका परिणाम आप देख रहे हैं कि बच्चे किस तरह से यहाँ उपेक्षित और शोषित है।
आप सोचिए, हर गांव में 10 करोड़ 12 करोड़ पंचायत में आता है, विधायक है, एमएलए है, सिर्फ और सिर्फ इच्छा शक्ति की कमी है, लोगों का ध्यान नहीं है इस तरफ। इस बार लगातार हम लोग कोशिश कर रहे हैं और तमाम जो दिल्ली से आए हुए पत्रकार हैं, मीडिया वाले हैं, वो जगह जगह खासकर शेड्यूल कास्ट की स्थिति को हम लोग बता रहे हैं। बिहार में मुसहर समाज के लोगों को, डोम समाज के लोगों की स्थिति बता रहे हैं कि कितनी भयावह है। अब कम से कम social media हो या मेन स्ट्रीम मीडिया हो, इसकी चर्चा होने लगी है। लेकिन कहीं ना कहीं एक समाज के तौर पे हम लोग इस इधर से निकलना है, तारा इधर से दिखाइए, एक समाज के तौर पे हम लोग दोषी हैं। और काश ये तस्वीरें, ये वीडियो यहाँ के होने वाले मुख्यमंत्री के पास चला जाए और प्रधानमंत्री के पास चला जाए, कोई तो हो जो इनकी सुध ले। तो सोचिए, पीढ़ी दर पीढ़ी, कोई एक गांव की बात नहीं है, एक मोहल्ले की बात नहीं है, पीढ़ी दर पीढ़ी इनको गरीब, लाचार, बेबस हैं, ये भूमिहीन हैं, पढ़ाई लिखाई से इनको दूर रखा गया है। और पूरे बिहार में आपको हर गांव में, हर पंचायत में इस तरह के मोहल्ले मिलेंगे, माझी समाज के लोग मिलेंगे जिनकी ये स्थिति है। देखिए घर दिखाइए, ये दिखाइए, इनका डाइनिंग टेबल, बेडरूम, इनका सब कुछ यही है, यही ज़िंदगी है। आप कल्पना नहीं कर सकते हैं कि किस तरह से लाचारी है, बेबसी है। और इसीलिए लालू यादव को मैं मैं सैल्यूट करता हूँ। वो शख्स, पहला शख्स आता है जो इनके बारे में सोचता है, इनकी सूद लेता है। क्या क्या कह रही हैं, गुस्से में बहुत हैं, क्या हुआ?
बोलो।
यहाँ तऽ मुसहर हेबे न करै।
हम्म?
कुछो मिले लगै छै तऽ कहै छै यहाँ मुसहरे न है बाभन राजपूत है न चले के साधन है बेटी पुतोह के न कन्हू के साधन है तो कैसे हियाँ कुछ नहीं मिला है पैसा से मिला है मंगनी हमको उसको नहीं दिया है।
गै, गैस मिला? गैस खाना बनाने वाला टॉयलेट बना?
कुछो न कुछो ते नहीं बनने देता निमन का लोग खाता है ऊपरे से ऊपरे।
न झोपड़ी है वोट गिराने का तो सब चिंता है मुसहर है। आ जकरा बाद मुसहर है न करे ठे आ लॉकडाउन में कुछो नहीं मिला है।
हम्म?
एते कहाँ है मुसहर? तक एते निमन निमन जात खाता है मुसहर तकता है उत्तर दक्षिण।
और ना गैस भरावे के लिए पैसों नहीं है।
आ न गैस भरा के पैसा है एते।
क्या आइए इधर आइए, लॉकडाउन में सुने पाँच किलो चना दाल सब मिल रहा है इसमें।
कुछो नहीं मिला है लॉकडाउन में, ना तेल मिला है ना चना मिला, कुछ नहीं मिला है। एक किलो चना मिला है।
तो ये जो हाशिए के लोग हैं, ये जाति की वजह से हाशिए पर, इनके पास ज़मीन नहीं है, संसाधन नहीं है। हम और आप शर्मसार हुए एक समाज के तौर पे हम फेल हैं, जातियों में बटे हुए लोग हैं हम। और जो schedule caste, schedule tribe, OBC, minority के लोग हैं, उनकी पीढ़ी दर पीढ़ी यही हालत है। और इसलिए डॉक्टर अंबेडकर ने संविधान में प्रावधान किया था कि जो लाचार हैं, जो बेबस हैं, उनको अधिकार मिले। जो लोग आरक्षण के खिलाफ हैं, जो लोग जातिवाद को नहीं समझ पा रहे हैं, उनको आके इनकी ज़िंदगी एक दिन चखनी चाहिए, आपको अपने आप से नफरत हो जाएगी। तो ये है आपके भारत की सच्चाई, ये है जातिवाद का असली रूप। आप लोग देखिए, समझिए, और इसके बाद भी अगर आपको नींद आती है तो यकीन मानिए आप इंसान तो नहीं हैं। कैमरामैन तारा दत्त के साथ शंभू कुमार सिंह, national Dastak, Vaishali, Bihar.
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।